नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और मैं आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel TourCam पे।
और आज हम बात करेंगे मनुष्य द्वारा निर्मित दुनिया की 10 सबसे ऊंची प्रतिमाओं के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं नंबर 10 से। नंबर 10 पर है कैनॉन स्टैच्यू। जापान के होकाइडो प्रांत में स्थित यह स्टैच्यू जापान में स्थित तीसरा और विश्व का 10वां सबसे ऊंचा स्टैच्यू है, जो होकाइडो कैनन और ब्याक्यू कैनन के नाम से भी जाना जाता है। 20 मंजिला यह स्टैच्यू 88 मीटर ऊंचा है, जहां पर लगे एलिवेटर से पर्यटक ऊंचाई पर पहुंच सकते हैं। नंबर 9 पर है the great Buddha of Thailand. भगवान बुद्ध का यह शानदार स्टैच्यू थाईलैंड के एंगलोंग में बना हुआ है, जो the big Buddha of Thailand के नाम से भी जाना जाता है। 92 मीटर ऊंचा यह विश्व का 9वां और थाईलैंड का सबसे ऊंचा स्टैच्यू है। इस स्टैच्यू में कहीं भी स्टील का इस्तेमाल नहीं किया गया है। यह पूरा स्टैच्यू कंक्रीट से बना हुआ है, जिस पर गोल्ड पेंट किया गया है। नंबर 8 पर है Peter the great statue. Great Russian emperor Peter का यह स्टैच्यू रशियन नेवी के 300 साल होने पर बनवाया गया था, जो रशिया के मॉस्को शहर में मोस्कोवा नदी के किनारे बना हुआ है। 98 मीटर ऊंचा यह स्टैच्यू दुनिया का 8वां सबसे ऊंचा स्टैच्यू है, जो पूरी तरीके से ब्रॉन्ज और स्टील से बना हुआ है। नंबर 7 पर है सेंदाई दाई कैनन। 1991 में बनकर तैयार हुआ यह उस टाइम का सबसे ऊंचा स्टैच्यू था, लेकिन वर्तमान में यह दुनिया का 7वां सबसे ऊंचा स्टैच्यू है। 100 मीटर ऊंचा यह स्टैच्यू जापान की सेंदाई शहर में एक पहाड़ी पर बना हुआ है। यहाँ पर बने एलिवेटर्स की मदद से पर्यटक टॉप पर पहुंचकर शानदार परिदृश्यों का मजा ले सकते हैं।
नंबर 6 पर है emperor Yan and Huang. China के हैनन प्रांत में स्थित यह स्टैच्यू चाइना के पुराने शासक यान डी एंड ह्युआंग डी की याद में बनवाया गया था। इस स्टैच्यू के निर्माण में 20 साल जितना टाइम लग गया था। 106 मीटर ऊंचा यह दुनिया का छठा सबसे ऊंचा स्टैच्यू है। नंबर 5 पर है the Guan Yin of South Sea of Sanya. यह बौद्ध धर्म के गॉडेस का स्टैच्यू है जो चाइना के हैनन प्रांत में बना हुआ है। 108 मीटर ऊंचा यह दुनिया का पांचवा सबसे ऊंचा स्टैच्यू है, जिसके निर्माण में 6 साल जितना टाइम लग गया था। इस स्टैच्यू के 3 फेस है जो 3 अलग अलग दिशाओं को प्रवर्तित करते हैं। नंबर 4 पर है उसिकु दाइबुत्सु। उसिकी दाइबुत्सु का मतलब है the great Buddha in Ushiku. यह भगवान बुद्ध का स्टैच्यू है जो जापान के उशिकु शहर में बना हुआ है। 110 मीटर ऊंचा यह स्टैच्यू दुनिया का चौथा सबसे ऊंचा स्टैच्यू है जो पूरी तरीके से ब्रॉन्ज से बना हुआ है। यह स्टैच्यू 4 फ्लोर में विभाजित है, जहां पर पर्यटक एलिवेटर से टॉप पर पहुंच सकते हैं। नंबर 3 पर है लाइक्यून सितक्यून। म्यांमार के मोनिवा शहर में स्थित यह दुनिया का तीसरा सबसे ऊंचा स्टैच्यू है। यह 116 मीटर ऊंचा स्टैच्यू है, जिसके निर्माण में 12 साल जितना टाइम लग गया था। यहाँ पर बने एलिवेटर से टॉप पर पहुंचकर पर्यटक शानदार परिदृश्यों का मजा ले सकते हैं। नंबर 2 पर है स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा। इस साल तक यह दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैच्यू था, लेकिन वर्तमान में यह दुनिया का दूसरा और चाइना का सबसे ऊंचा स्टैच्यू है। 153 मीटर ऊंचा यह स्टैच्यू चाइना के हैनान प्रांत में बना हुआ है। यह भगवान बुद्ध का स्टैच्यू है जो 20 मीटर ऊंचे कमल के फूल के ऊपर बना हुआ है। और नंबर 1 पर है statue of unity. अभी अभी बनकर तैयार हुआ यह दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैच्यू है जो भारत के गुजरात राज्य में नर्मदा डैम के किनारे बना हुआ है। 182 मीटर ऊंचा यह स्टैच्यू भारत के लौह पुरुष और पूर्व उप प्रधानमंत्री सरदार पटेल की याद में बनवाया गया है, जो चाइना के स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा से 100 फीट ऊंचा है। और अगर बेस के साथ गिना जाए तो इस स्टैच्यू की ऊंचाई 240 मीटर है।